हेलो, मेरा नाम है आशीष और आज हम बात करने वाले हैं playx for you app के बारे में। जी हाँ गाइस, ये एक ऐसा एप्लीकेशन है जहां पर आप एम एक्स प्लेयर के जैसे इसमें वीडियो देख सकते हैं। लेकिन गाइस आप हमसे ये बोलेंगे कि एम एक्स प्लेयर हमारे फ़ोन में ऑलरेडी है, भी वी एल सी भी है, तो लेकिन हम इस ऐप को क्यों यूज करें? क्योंकि गाइस यहाँ पर आपको इतने सारे ऑप्शंस मिलते हैं जो कि आपको अदर एप्लीकेशन से हटके हैं। यहाँ पर आपको ढेर सारे ऑप्शंस मिलते हैं जो कि आपके वीडियो परफॉर्मेंस को काफ़ी बेहतर तरीक़ों से दिखाता है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि playx for you applications में आपको क्या क्या टूल्स, क्या क्या ऑप्शंस मिल जाते हैं। हे, मेरा नाम है आशीष, स्वागत है आप सभी का आज की इस न्यू video में। और चैनल को अभी तक से सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो देखिए सिंपल सा फंडा है, टेक्निकल ज़माने में अगर आपको अभी तक से टेक्निकल चीज़ों के बारे में नॉलेज नहीं है तो आपको दूसरे से हेल्प लेनी पड़ेगी, हर एक बातों को दूसरे से पूछना पड़ेगा, सर्च करना पड़ेगा। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आप टेक्निकल दुनिया में आप बहुत सारी चीज़ें सीख पाए मोबाइल्स के बारे में, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, नीचे आपको बटन दिखाई दे रहा है और साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्त यहाँ पर ये ऐप इंस्टॉल हो चुकी है हमारे फ़ोन में और इसको हम ओपन करते हैं। अगर आप इस ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर स्टार्ट के बटन पर क्लिक करेंगे, ग्रांट परमिशन पर क्लिक करके जो परमिशन आपसे मांगा जाएगा उसको दे देना है और यहाँ पर हम नेक्स्ट पर क्लिक करते जाएंगे। यहाँ आपको फाइनली डन करना है और प्ले एक्स एप्लीकेशंस जो है यहाँ पर ये इन्हें ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है कि हमारे फ़ोन में ये ओपन हो चुका है और जितने भी सारे वीडियोज हैं, जितने भी सारे स्टेटस हैं, वो सबको यहाँ पर कैप्चर कर रहा है। कुछ टाइम तक हमें वेट करना है। ये सारे जब तक ये जो आपको अभी ऊपर रिफ्रेश का बटन दिखाई दे रहा है ये जब तक चलता है तब तक आपको वेट करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे फाइल्स में और जितने भी सारे वीडियोज है वो यहाँ पर स्कैन कर लिया है और यहाँ पर बहुत सारे ढेरों सारी वीडियोज हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ बहुत सारे यहाँ पर आपको फंक्शंस मिल जाते हैं जो कि आपको अदर एप्लीकेशन से बहुत ही ज़्यादा मिलेंगे। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ फंक्शन क्या क्या मिलते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम एक वीडियो को प्ले करते हैं, यहाँ पर आप जैसे जैसे ही आप प्ले के बटन पर क्लिक करेंगे सबसे पहले ये आपको यहाँ पर इंट्रोडक्शन देगा, इसको आप कैसे यूज कर सकते हैं। या आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप ब्राइटनेस को ऊपर नीचे कर सकते हैं, ये आपको तो समझ में आ ही रहेगा। फिर यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे तो हम इस साइड से हम वॉल्यूम को अप डाउन कर सकते हैं। वापस से ने, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो हम डबल टैप करते हैं अगर वीडियो चलाते टाइम तो ये पाउज हो जाएगा। वापस से नेक्स्ट पर हम क्लिक करते हैं तो अगर हम आ, आ, साइड में डबल टैप करते हैं तो ये जो कि 10 सेकंड पीछे या फिर राइट हैंड में प्रेस करने पर टैप करने पर ये 10 सेकंड आगे बढ़ता है। नेक्स्ट पर क्लिक करने पर ये सीख होता है, यानी कि वीडियो आगे पीछे बढ़ता है। तो हम इसको क्लोज करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वीडियो प्ले हो चुका है। यहाँ पर आपको ऑप्शंस क्या मिल जाते हैं, पहले आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लॉक का बटन मिल जाता है जिसको लॉक करने के बाद आप अपने इंटरेस्टिंग मूवी को कैसे भी देख सकते हैं, कोई टच करेगा तो कुछ हटने वाला नहीं है। स्लीपर टाइम अगर आप देखते देखते सोना चाहते हैं कि चलिए आधा घंटा आज मूवी देखेंगे उसके बाद ऑटोमेटिक ही हमारा फ़ोन बंद हो जाए, तो आप चालू करके स्लीपर टाइम यहाँ पर लगा सकते हैं। इस पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको जितना भी टाइमिंग लगाना है उतना लगा सकते हैं। पाँच मिनट हम टिपे तो पाँच मिनट अंठावन मिनट ऐसे लग रहा है। आपको ओके पर क्लिक करना है, ये आपका स्लीपिंग टाइम लग जाएगा। अब यहाँ पर आपको तीसरा ऑप्शन मिल जाता है प्लेबैक स्पीड का।
जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि टू एक्स पर वीडियो को देखें, यानी कि हमारा नॉर्मल वीडियो प्ले ना हो, टू एक्स पर मतलब जल्दी जल्दी चले, तो आप प्लेबैक स्पीड पर इसका स्पीड बढ़ा सकते हैं। जंप टू टाइम बढ़ा सकते हैं। इक्वलाइजर में यहाँ पर आप अपने वैल्यूम को जो है कि ऊपर नीचे कर सकते हैं। जैसे कि बहुत सारे लोगों को वैल्यूम अलग अलग तरीकों से सुनना पसंद आता है, कोई इको टाइप का सुनना चाहता है, कोई flat, classic, dancer, dance, full bass, ये सारे आपको ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाते हैं जिसको आप यूज कर सकते हैं। हाँ, यूज करने से पहले इसको एक बार आप इनेबल ज़रूर कर लीजिएगा। उसके बाद हम आते हैं बैक। यहाँ आपको और ऑप्शंस मिल जाता है, जैसे प्ले एज ऑडियो में अगर आप वीडियो को ऑडियो में सुनना चाहते हैं, कोई सॉन्ग्स आप वीडियो में डाउनलोड कर लिए हैं, उसको आप खाना बनाते टाइम या फिर कुछ काम करते टाइम सोच रहे हैं कि आप हम वीडियो में नहीं उसको ऑडियो में सुने, तो आप प्ले एज ऑडियो पर क्लिक करेंगे तो ये जो कि वीडियो प्ले में चलने लगा, वीडियो हट जाएगा। पॉपअप प्लेयर में होता है क्या कि आप इस वीडियो को छोटा सा साइड में साइज में कर लेंगे और आप अपना दूसरा भी काम करते रहेंगे और ये आपका वीडियो भी यहाँ पर रहेगा। इसको वापस से बढ़ जो मतलब बड़ा करने के लिए इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं। रिपीटेड मोड, अगर आप एक ही वीडियो को बार बार चलाना चाहते हैं तो रिपीटेड मोड पर क्लिक करेंगे। वीडियो इन्फॉर्मेशन पर क्लिक कर कर इसकी सारी डिटेल्स निकाल सकते हैं। बुक किसी साइट को आप बुक मार्क करते हैं वैसे ही आप इसको भी कर सकते हैं। ऐसे ही आपको सेव प्लेलिस्ट का भी ऑप्शंस मिल जाता है। ये सारे आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। उसके अलावा आपको और भी सारे ऑप्शंस मिलते हैं। यहाँ से आप अपने वीडियो को लॉक कर सकते हैं। अगर पोर्टल मोड में लॉक करना चाहें तो ओरिएंटल मोड में इसको लॉक कर सकते हैं। आप इस तरह से फ़ोन को घुमाएंगे तो ये जो है कि ऑटोमेटिकली ये हो जाता है। यहाँ आप इस तरह इसके फ्रेम को चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, अपने फ्रेम को चेंज कर सकते हैं। अब इसके अलावा इसमें और भी बहुत सारी सेटिंग्स मिलती है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप आएंगे ऑडियो में तो आपके फ़ोन में जितने भी सारे ऑडियो होंगे वो album wise, track wise, genre wise और आर्टिस्ट वाइज यहाँ पर आपको सारी ऑडियोज दिखाई देगी। ब्राउजर में यहाँ पर आपको इंटरनल और एक्सटर्नल जितने भी सारे आपकी मेमोरी लगे हुए हैं वो यहाँ पर दिखाई देंगे, फोल्डर वाइज भी, और यहाँ पर इंटरनल मेमोरी भी दिखाई देगा। आपको अलग से इस एप्लीकेशन को कट करके इंटरनल मेमोरी में नहीं जाना है, यहाँ से भी जा सकते हैं। प्लेलिस्ट का भी ऑप्शंस मिल जाता है। मोर के बटन में आएंगे तो यहाँ पर आपको ढेरों सारे सेटिंग्स मिल जाते हैं। सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे नीचे आएंगे तो वीडियो का सेटिंग मिलता है। वीडियो में आप आएंगे तो रिज्यूम प्ले वीडियोज। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, मूवी देखते हैं और उसको कुछ काम होता है तो वीडियो को कट करके चले जाते हैं और वापस से आते हैं तो चालू करते हैं तो फिर से वो शुरू से जो कि चालू होता है। इस तरह खोजने में दिक्कत होता है। तो अगर आप इसको ऑलवेज पर आने देंगे तो होगा क्या, जैसे कि आप वीडियो को बीच में कट करके कहीं पर चले गए, अब वापस इस वीडियो को फिर से प्ले करेंगे तो वहीं से ये वीडियो प्ले होता है, इसलिए इसको ऑलवेज रहने दें। इसी के साथ आपको यहाँ पर और भी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जिसको अगर मैं आपको गहराई से बताने लगूँ तो बहुत सारा हमारा वीडियो लंबा हो जाएगा। अगर आप इसको इसकी डिटेल्स वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मिल जाएगा। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। एप्लीकेशन कैसी लगी कमेंट कर कर बताइएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे और भी टेक्निकल टिप्स के बारे में जानने के लिए।